गुद मॉर्णिंग बच्चों आज मैं सेकें स्टैंडर्ड का हिंदी पढ़ाने वाली हूँ आपका हिंदी का पहला लेसन है वरंड माला यानि स्वर एंड वेंजन स्वर एंड वेंजन बच्चों मैंने आप लोगों को पहले भी बताया है पहले भी सिखाया है मगर एक पर फिर से हम सेकें स्टैंडर्ड में रिवीजन कर लेते हैं तो स्वर में टोटल अक्षर 13 होते हैं यानि 13 होते हैं टोटल 13 होते हैं इन 13 स्वर से हम आगे चलकर बारा कड़ी भी बनाएंगे और उनको पढ़ेंगे तो अब हम स्वर को प्रनाउंस करना सीखेंगे तो पहले मैं बोलती हूँ मेरे बाद आप लोग प्राक्टिस करों तो इस तरह से आपको स्वर पढ़ना है एक बार फिर से पढ़ती हूँ ध्यान से सुनिये तो ये पूरा क्या है स्वर अक्शन अब हम व्यंजन पढ़ेंगे जैसे कि मैंने आपको बोला स्वर और व्यंजन मिलकर वरन माला होता है तो मैंने आप लोगों को स्वर पढ़ा दिया है अब हम व्यंजन पढ़ेंगे व्यंजन में क्या आता है अब फिलहाल के लिए पिलहाल अभी मैं आपको पेला बोल चोटा है न इसलिए मैं आप लोगों को कटू रडा बताती हूँ आगे उसके बाद बताऊंगे तो पहला अक्शन है कख गघड़ड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ तो इस तरीके से हमें व्यंजन को प्रणाउंस करना है एक बार फिर से रिपीट करते हैं तो इस तरह से हमें इनको प्रणाउंस करना है अब हम आगे बढ़ते हैं ताटू श यह भी व्यंजन है आप इसे कैसे प्रणाउंस करते हैं वो मैं आप लोगों को बताते हैं ता था दा धा ना पा फा बा भा मा या रा ला वा शा तो टोटल हम लोगों ने काटो शा सीख लिया है आप बिना देखें आप अपनी टेक्स्ट बुक निकालियो और रिपीट केजिए का खा गा घगा र्ड चा चा जा चा या ता ता दा धा र्ड ता था दा न पा फा बा भा मा या रा ला वा शा अब हम आगे बढ़ेंगे अब हमने शा तक पढ़ा आप आखरी के तीन व्यांजन शा, स, हा बचों ये आउरड़ी मैंने आपने उंको पहले बताया है कि शा और शा एक ही तरह का साउंड करता है तो आप कन्फ्यूज मत करिए तो मैं फिर से रिपीट करती हूँ शा, स, हा बात में श्या, त्रा, ग्या ये सहयोगताक्षर इनको कहा जाता है ठीक है तो ये था हमारा टोटल वर्नमाला यानि स्वर और वेंजन प्लस सहयोगताक्षर तो ये आप लोग घर में प्राक्टिस कीजिए लिखिए, इतना लिखिए ताकि आप बिना देखे लिख सके उतना पढ़िए कि यापको अच्छी तरह से याद हो जाए और हमारे आगे जो हम पढ़ने वाले हैं उस वक्त आपको आसानी हो ठीक है बच्छो तो एक बर अपना बुक खोलिए ताकि हम स्वर और व्यांजन एक बर फिर से रिपीट कर लें और आपको आसानी हो चलिए, शुरू तो चलिए, अब हम बुक से पढ़ते हैं अपनी किताब एक निकाले, लडी पहले हम स्वर पढ़ेंगे ध्यान दीजिए आ, आ, इ, इ, उ, उ, री अब हम ब्यांजन पढ़ेंगे का, खा, गा, घा, रड़ चा, छा, जा, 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 या ता, था, दा, धा, न ता, था, दा, धा, न पा, फा, बा, भा, मा या, रा, ला, वा, शा शा, सा, हा, श्या, त्रा, ग्या तो ये मैंने और टुगेदर कर दिया है व्यान जन और सहियोगताक्षर ठीक है? आप भी इसी तरह से प्राक्टिस कीजिए ये आपके लिए बहुत हैफल होगा